ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राश्यों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फन या राशी फन है 24 दिसंबर 2023 रईवार का दिन है मार्गशुष महा के शुक्लपक्ष की त्रेयो दशीति थी है इस दिन क्रती का नक्षत्र होगा तथा व्रशवरासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे प्रदोश का वरत रहेगा रवी प्रदोश का वरत इसी दिन किया जाएगा दिशासुल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। व्रशाप करक कन्या व्रश्चिक मकर एवं कुम्भ ये छे राशियां सबसे भागिशाली रेने वाली है। सुर्योदय सुबह साथ बज़ के दो मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम को पांच बज़ के छत्तीस मिनिट तक होगा। चंद्रोदय दो बज़ के पंदरा मिनिट रात में होगा। एक बज़ के तीस मिनिट से ले करके तीन बज़े तक शुब का चुगड़ा रहेगा। इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे, तो आपको अधिक से अधिक लाव मिलने का उत्तम संयोग बन सकता है। अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालुका, दैनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस राशी की, आप सब की मदद करेंगे, भावख हो सकते हैं, आनंद मनोरंजन के कुछ आउसर भी आपको प्राप्त होंगे, अपना व्यवहार लचिला रखे, अपना पसंदिदा काम निप्टाने की आप योजना बना सकते हैं, दूस पार के लिहाज से दिन थोड़ा ठीक रहेगा, काम में मन लगेगा, उत्सहाभी आपका बढ़ेगा, उपाई के रूप में भोजन के बाद सुफ या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशालियंक जोकी 5 होगा, अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की, परिवार का कोई भी यदि तनाव चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा, दिन की शुरुबात अच्छे कारियों से होगी, अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा, जीवन सांथी के साथ आपकी खूब निभेगी और परिवारी जीवन सुखद रह आपकी मदद या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी, जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बारी की से ध्यान देंगे, आर्थिक मामलों के लिए दिन अच्छा है, अधूरे काम समय पर निपड जाएगे, जीवन के प्रती नजरिया आपका बदला हो कोई प्रेम प्रसंग या नया काम आपका शुरू हो सकता है, उपाई के रूप में, किसी भी मंदिर में, यदि आप आटे का दान करेंगे तो आपका देंट शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक जो की तीन होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की, कन्फ्यूजन और गलत फेमी की स्तिती से आप बाहर निकल सकते हैं, कुछ नया करने का उसर मिलेगा, सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आजा सकते हैं, आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी, आज आप पुरी तरह व्य असुस करेंगे, डामपत्त जीवन आपका सुखद रहेगा, आपका व्यवहार पाटनर को परिशान या दुखी कर सकता है, व्यापारिक जवाबदारी और प्रतिस परदा में जल्द बाजी से नुकसान हो सकता है, उपाई के रूप में, यदि आप कोई भी लाल रंग का अब हम बात करते हैं करकराशी की, आप अपने मन की बाते किसी को पता नहीं चलने देंगे, राज की बात उजागर नहीं करेंगे, पैसों से जुड़ी खुश खबरी आपको मिल सकती है, या किसी मामले में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है, धैरे रखे अपनी बात और बादचीत के तरीकों पर नियंतरन रखे, इससे आपको ही फायदा होगा, जो भी बोले सोच समझ करके बोले, अपने इच्छा से आप किसी की मदद कर सकते हैं, आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फायदा भी होगा, आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं, आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का डर या संसय उत्पन हो सकता है, चुट-पुट समस्याएं जरूर है, लेकिन आप उसका समाधान भी निकाल लेंगे, उपाय के रूप में, यदि आप मा दुरगा के मंदिर में कोई भी पुश्प चड़ाएंगे, लाल फू मदद मांग ले, आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके, अपनी रचनात्मक्त, योगिताओं के कारण आप सभी से अलग रहेंगे, कोई दोस्त आपको परेशानी के वक्त मदद कर सकता है, परिवार प्रेमी और संतान को लेकर आप कुछ ज़्यादा ही भाउख हो परिवर्तन करना पड़ेगा, और उपाई के रूप में एक धूब बत्ती यदि अपने घर के मंदिर में जलाएंगे, तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, आपका भाग गिशालियंक जो किद्दो होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, दूसरों के साथ ताल करने के लिए अच्छा समय है, आपका ध्यान घर परिवार पर बना रहेगा, परिवार के कुछ मामले सुलजाना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाएगा, कोई भी फैसला करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्य करे, आपके विचारों में पूल चड़ाना आपके लिए शुफलडाई साबित होगा, आपका भागिशालियंक जो की आठ होगा, अब हम बात करते हैं तुला राशी की, आज आप किसी अच्छी खबर की जर्वत महसूस करेंगे, इस सिलसले में एक आपको जो है संदेश प्राप्त भी होगा, और आसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है, जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं, किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयोग किया जाएगा, आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा, खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आ आप शेयर करें, टेंशन आपकी समाप तो हो जाएगी, नए नए आइडियास आपको मिल सकते हैं, किसी काम की जित करेंगे तो काम बिगर सकता है, इच्छा न होते वे भी थोड़ा बहुत आपको खर्च करना पड़ेगा, लोगों की सला या बातों के कारण आपका कंफू जन बढ़ सकता है, ओफिस में आप अपने किसी बड़े आदमी से उलजने का पूरा मन भी बना सकते हैं, और साथ के लोगों से बात करने का तरीका आपको ठीक रखना चाहिए, उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में यदि आप पीला फूल आपका भागिशालियंक जो की चार होगा, अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की, आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को समाधान हसी मजाक में ही निप्टा लेंगे, पार्टनर को समय दे, ओफिस में काम करते समय आपका ध्यान पार्टनर पर ब आपको ध्यान देना चाहिए, उपाई के रूप में, यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, और आपका भागिशालियंक जो किछे होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी की, दूर इस्थान से केरियर संबद्दित सम आपको मिलेगा, जो आपको खुश कर देगा, साथ काम करने वाले लोग आपके लिए लकी साबित होंगे, कुछ ऐसे लोगों से आपकी बातचीत होगी, जो आपके लिए महत्त पूर्ण रहेंगे, बातचीत करने का कोई नया तरीका आप निकाल लेंगे, और आर्थिक ला यदि आप कच्चा दूर शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे, तो आप का दिन शुफलदाई साबित होगा, और आपका भागिशालियन के जो की साथ होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, जो लोग आपका विरोध करने की कोशिश करेंगे, वो आपके सामने थोड़े कमजोर हो जाएंगे, इससे आपको अपनी बात पर टिके रहने का आउसर मिल पाएगा, अब बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे, मानसिक सुस्ती भी आपकी समाप्त होगी, आपको कोई ऐसा काम या नोक्री मिल सकती है, जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रख भी मिल सकती है, और कोई दस्तावेज यदि आपके उल्जेवे तो वो भी सुलच जाएंगे, सोच समझ कर किये गए कामों से आपको भरपूर फाइदा होगा, उपाई के रूप में गाय को यदि आप रूटी खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, हम बात करते हैं कुमपराशी की, कोई राज की बात आपको पता चल सकती है, और आपके मन में अचानक कोई ऐसे विचार उत्पन होंगे जो आपको फाइदा देंगे, अपने मन की बात पर भरोसा रखे, सकारत्मक सोच रखे, आज पूरी व्यभारिक्ता और समझदारी से काम करे, अपनी वानी और हाव भाव पर नियंतरन रखे, उधार और संतुलित रहे, तनाव के मोकों को हासी मजाक में टाल दे, समय दो-चार दिन में ठीक हो जाएगा, उधार पैसा आप चुका सकते हैं, और बड़े तथा खास लोगों से आपकी मुलाकात होगी, उपाई या नोकरी के कुछ कामों में आप भागिशाली साबित होंगे, कुछ दोस्तों और परिचेतों से आप चर्चा करेंगे, आगे चल करके आपको ही फायदा होगा, कुछ महत्वपूर्ण लोगों से आपकी महत्वपूर्ण चर्चा होगी, मुलाकात होगी, उनसे आपको फा या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथभाग गिशाली अंका हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नह साधर धन्यवाद